फिल्म जगत हो राजनेती हो या छेत्र हो व्यापार जुन्म फरेब के हर गली से गुजरे जो कहके खबरदार जूट का परदा फाश करेगा सच का पहरेदार हर तरह की खबरे लेकर पेश है मुंबई रफ्तार नमस्कार मैं हूँ सेयद शातना और आप देख रहे है मुंबई रफ्तार न्यूज करें दो करें रफ्तार रहे जो करें रहे है मुंबई रहे है क्याक्क असलाम अलेकुम मेरे नाम सलमा कुरेशी है इससे पहले भी मैंने कई बार वीडियो वाइरल किये हैं जो तकलीफे में सह रही है और जो ज्यादती मेरे साथ हो रही है हमारा जो भी ये प्रावलम है ये 2016 से चल रहा है और अब तक मुझे लगता है मैंने 100 से ज़्यादा अप्लिकेशन दे चुके हैं कई कंप्लेंड हम पर हो चुके है और हमारा आपस का जो मामला है वो हम लोग ये उमीद के साथ चलते हैं कि आज नेकल खत्म हो जाएगा पर आज की तारीक में कुछ चीजे ऐसी होने लगी है कि आपस का मामला आपस का नहीं रहा मेरे देवर का सपोर्ट लेते हुए वो अगर शायद ये कर रहा है या नहीं कर रहा है वो भी पता नहीं चलता है दूसरे लोग आजकल इसके बीच गुसे हुए है जिनका नाम इम करना और लोगों के साथ में जूटे जूटे केस बनाना लोगों को जूटे केस में फसाना और किसी के भी गाड़ी तोड़ना किसी की भी गाड़ी चलाना जला देना इमरान अमान शेक इसने पहले भी किसी की गाड़ी जलाई है जो वडाला का अगमी है उसके भी डिटेल् मेरे पास है मैं आप आप लोगों से रिक्वेस्ट खासकर सीपी साब से मैं ये रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि सर पुलिस स्टेशन में रोज ये हो गया कि एक उनकी एंसी एक हमारी एंसी एक उनसी इंसान कमाने खाने के काबिल नहीं रहे गया 25 साल मैंने अपना प्रोफ स्टेशन किया जा रहा है मेरी हेल्थ खराब की जा रही है मेरे बच्चों पर जूटे जूटे केस किये जा रहे है मैं दूर नहीं जाओंगी आज कॉन्फरेंस बुलाने की मेरी वज़ा ये है रमजान जैसे रमजान में तीन तारिक को एक ऐसा जूटा केस हुआ कि जिसकी कोई वज़ा ही नहीं रही और पुलिस ने ना उनसे कुछ पूछा उसके बाद मैंने खुद भी एक एफायर लांच कराया जो हकीकत थी वो बताया उस एफायर में इमरान अमान शेक पुलिस स् स्टेशन में हूँ यहां पर मेरे बेटे ने गाड़ी किसी की सेल करने के लिए लाके खड़ी है फरारी गाड़ी है जिसमें उसको पचास हजार एक लाक रुपया मिल सकता था उस मैं जब तक पुलिस स्टेशन में हूँ उस गाड़ी पर पत्थर मारके चले गए वहां से म हैं राजावारी पुलिस राजावारी हॉस्पिटल जाती हूँ अपने मेडिकल के लिए अपने शोगर के साथ बड़ा वाला बेटा मेरा उसका दो मेने पहले एक्सिडन हुआ हुआ है और वो चल नहीं पा रहा है उसका एक पैर काम नहीं कर रहा है वो जगे पे मौझूद नहीं है छोटा वला बेटा कहीं है बेटा है जो पुरूफ में दे सकती हूँ कि वो कहां बेटा है यहाँ पर कोई मौझूद ना होने के बावजूद मैं केस कर रही हूँ इमरान अमान शेक पे केस होते ही इमरान अमान शेक क भाबी भाग कर जाती है रात में देड़ बजे और ये कहती है कि मुझे रशीद ने गाली दे दिया मुझे वसीम ने मारा मुझे रशीद के पापा ने मारा पुलिस ये ज़रूरी नहीं समझती है कि रशीद का है रशीद का पापा का है भाई रात में देड़ बजे हमारे प इसमें से निकलेंगे, इसका मतलब क्या है, कि जो मुझपे भी ती, मैंने एफाइर दिया, तो उसमें इंबरान अमानशेक है, वो एफाइर, रुबिना कुरेशी, अस्लम कुरेशी, मौम्मद रफिक कुरेशी और रुबिना का भाई वसीम कुरेशे, वसीम शेक और इमरान अमान शेक जबकि मैं पुलिस स्टेशन में हूँ अंदर जा रहे हूँ गेट पे खड़े रहेकर इमरान अमान शेक बोल रहा है इसका तो मडर करना ही पड़ेगा जब तक ये मरती नहीं हम लोगों को जगा नहीं मिलेगी और उसके बाजू में खड़े भी पता चल जाएगा पर मैं इसलिए ये बार बार रिक्वेस्ट करती हूँ कि ये उकसाया जा रहा है इसका कोई मतलब नहीं एक अंजान आउरत रात के देड़ बज़े पुलिस स्टेशन में जाती है मेरे बच्चों के नाम पे फायर करती है पंदरा दिन से ये प्रॉब मुल्गे वर तुम्चे दोनी मुल्गे वर और तुम्चे मालका वर एक लेड़ी नी एफायर केला है तेची नोटिस हमी द्याला आले कसला एफायर है मेडम तेता हमाना पन माहित नहीं है ती रातरी चा दावत दावत आली एफायर गे उन गेली तुम्चे मुल्गेला पा जाली है के नहीं जाली आहो मैडम नहीं हे तुम्चे मुलगेंची पुछताज जाले नंतर थे पंद पुछताज होना रहे मजे हे एफायर का केला गेला है कि सलमा मैडम ने एफायर किया है सलमा मैडम पे जो बीती है उन्होंने एफायर किया है तो इसलिए अगेंस में बाज उनकी पूछताच होगी, तो आपकी भी पूछताच होगी, तो ये क्या चीज़ है, ये कौन सा कानून है, ये क्या सा विदान है, कुछ समझ से बाहर होगी, हम लोग मार्किट में बैटे हैं, 20-25 साल से हम लोग खुद बिजनिस चला रहे हैं, दुनिया में आते जाते हैं, य क्या चीज़ है क्या हरकत है मैं समझ नहीं पा रही हूं कि यह रिक्वेस्ट करूं रोऊं या अपने आप पे घासलेट डाल के अपनी फैमिली को लेके पुलिस चोकी के बार जाके कुद को जला लूँ याने मुझे जो फैमिली विवाद हमारा साइड में रह गया है अब तो मुझे जो भी तकलिफ है वो हमारे आसपास के लोगों से जो बीच में इन्वाल हो रहे हैं जिनका मैं शुरुआत से पहले दिन से नाम लेती आई हूं और जिन लोगों से मुझे तकलिफ है उनसे पुलिस बुला के पूछती तक नहीं है वो जो कंप्लेंट कर रहे है रात के तीन बज़े देड़ बज़े जाके वो लेडिस है तो क्या मैं लेडिस नहीं हूं मैं लेडिस के अलाबा कुछ और दिखती हूं आप लोगों को जो मेरी कंप्लेंट नहीं ली मैं यह नहीं समझ पा रहे हूँ मुझे सबसे ज़्यादा तकलीफ तो भी ऐसे लगने लगी है कि मुझे हरस्पेंड हो रहा है पुलीस की तरफ से ये लोग कभी ना कभी मुझे या मेरे बच्चों को किसी ना किसी जूटे केस में फसाने की पूरी तयारी में है और इसके लिए जो लोग भी मेरे लिए खड़े होना चाहते हैं मैं सबसे हमबल रिक्वेस्ट करूँगी आगे आओ आज मेरे साथ हो रहा है कल तुमारे साथ भी हो सकता है प्रोपटी विवाद जो है वो खंदान के बीच में होना चाहिए भाई बैनों के बीच में होना चाहिए जो रिष्टेदारों के और खून के रिष्टे में होता है उसको प्रोपटी विवाद बोला जाता है जो भी हमारी जगा है उस जगे के लिए हम लड़ रहे हैं एक अलग चीज़े कोट में डाला गया है और कोट उसकी उसमें वो सब चीज़े चल रही है और उसको हमारे वकील भी देख रहे है लेकिन आसपस के लोगों को इसके बीच में घुसके हम लोगों को तकलीफ देना मेरे बच्चों के नाम पे मैं एक चीज़ बार बार दवराती हूँ मेरा बड़ा बेटा आज 35 साल का है मेरा चोटा बेटा आज 30 साल का है मेरे बच्चे 5 गनी बोर्डिंग से पड़े वे हैं आज तक मेरे बच्चों पे जब से हमारा प्रोपर्टी विबात चालू नहीं हुआ था उस तक मेरे बच्चों का कोई माई कलाल एक रिकार्ड निकाल के बताए कि मेरे बच्चों के उपर कई एक जूटी एंसी है जब प्रोपर्टी विबात शुरू हुआ उसी के बाद किसी को भी जूटा पुलिस स्टेशन भेज़ देते हमारा ऐसा हो गया वो फलाने ने ऐसे किया आभी अब तक लड़के जा रहे थे अब घर की औरते जा रही है यह नामर्दों को देखो इनके अंदर मैं तो सोलो हूँ मैं रात के दो वजे भी अकेली घुमती हूँ और मैं मौत से नहीं डरती अल्ला ने जिद्दगी दी है अल्ला मौत देने वाला लेकिन नामर्द लोग अपनी बीवियों को आगे भेज रहे कि बीवी को मारा अरे किदर मारा कबरस्तान में रहता है कबर ना खेच ले तेरे को अल्ला का खौफ कर इतनी बड़ी बड़ी दाडिया रखते हो मौला ना बनते हो और बीवियों को भेचते हो दूसरे पर जूटे केस करने कुरान पर हाथ रखके कसम खाओ कि तुम लोग क्या सच कर रहे जगा तुमको कबर में भी नहीं मिलेगी कि जिस तरीके से तुम लोग कर रहे हो मेरी सास को मारने में पूरा इन लोगों का हाथ जो कुछ हमारे साथ हो रहा है पूरा इन लोगों कोन है हूँ देयार बाजू की जोपड़ पटी के देयार किंग हम लोग यहां बटके क्या कर रहे हैं फिर this is very bad I am giving very humble request to CP sir I am going to meet you tomorrow sir अभी भी मैं बोलती हूँ मैंने पहले भी senior साब के नाम पे काफी complaints किया जो कुछ मेरे साथ हुआ है मैं अभी भी आप से request करती हूँ आज का मेरा video सिर्फ और सिर्फ CP साब के लिए viral कर रही हूँ और मैं उनको जाकर ये बताऊंगी भी इससे पहले भी मैंने जितनी भी चीजे जब जो भी चीजे मुझे पुलिस स्टेशन से नहीं मिली मैं बार बार अपील करती रही मैं अपील तक गई मैंने कई चीजे अपील में जीती भी है और उसमें मुझे बारा तारिक को मीडिया ने भी कवर किया है नियूस पेपर वालों ने भी कि जहां पर मेरी जीत हुई है मिडे पेपर में तो आप लोग मैं सर को यही बोलना चाहती अपनी पॉलिस को यह आदेश दीजिए प्लीज जो भी है आप देख समझ के लिजए जहां हम गलत हैं हम सजा उठाने के लिए राजी है पर लोग जान मुझ के जो हमको कर रहे हैं तीन तारिक की तारिक यह मेरा यह देखी यह एक एफार मेरा होता है पांच लोगों के नाम पे असलम कुरेशी रुबीना कुरेशी मुहमद रफिक कुरेशी वसीम शेक जो रुबीना कुरेशी का भाई है रहते घाटकों पर में आके दादागिरी करके इधर जाते हैं हमारे साथ में उसके बाद इमरान अमान शेक जो पुलिस स्टेशन में खड़े रहे के मुझे मारने जान से मारने की धमकी दे रहा है अल्रेडी पुलिस स्टेशन के कैमरे में वो आ रहा है उसके बावजूद उसकी भावी जाकर रात में देड़ बजे जबके मैं हॉस्पिटल में हूँ मेरा बेटा जगे पे नहीं है हमारे नाम पे एफ़िएर देती है पुलिस बाजु में है हमारे आके ये देखना भी ज़रूरी नहीं समझती है एन्सी भी नहीं लेती है सीदा मेरे बच्चों के ओपर ए फ़ट रहे सर मैं बार बार ये आप से रिक्वेस्त हम्बल रिक्वेस्त कर रहे हूं पार्टी के एफायर का टाइमिंग देखोगे आपको खुद पता चल जाएगा मैं गाड़ी मैं पुलिस स्टेशन में हूँ और मैं एफायर दे रहे हूँ उसके बीच मेरे बेटे के पास एक गाड़ी भीकने आई है उसके ओपर पत्थर मारके चले जाते हैं उसके बाद दे बचा है या हम चटनी रोटी खा रहें वो पूरा नर्ख हो सके क्यूंकि अभी बहुत कुछ कुछ किया लेकिन देखा के यह लोग हार नहीं रहे तो अब हमारी मेरी रोजी तो बंद कर के बैटे अब अगर बेटा चटनी रोटी कमा रहा तो वो बंद करना चाहिए इसके लिए ये सारी चीजे तो आखिर क्या कानून किसी एक के लिए ही है या कानून सिर्फ जो लोगों ने पुलीस को अपनाया है उनी के फेवर में चलता है और हम लोग क्या है कितना रोएंगे तीन साल हो गया कितना बोलेंगे हद हैं ये चीजे कमी नहीं हो रही है बढ़ती जा आज तेरा चोदा दिन हो गया अभी तक एक छोटा पंच नामा भी ने हुआ एक दो एंसी लिए एंसी लेके फाइल को बंड कर दी आहो मेडम बगो हमी पंच नामे ला यह हूँ अरे को ने हमको मालूम है ना हम बोल रहे तो हमारी सुनो तो सहीं नहीं सुनना है अनी का है तेनी एक कंप्लेंट के लिए बरा बरा एक काम करा तुमी पंच कंप्लेंट करा का कंप्लेंट करूं मी खोटा करना नहीं है तुम्हाला बगाए चाहिगा मी खोटा करू शकते का है मनुन तुम्हाला माजी पंच कंप्लेंट पाई जे का है का है चालना का है नहीं तर माला बार माजे लेखी मदी उलेक केलेला आहे जोड़े त्रास मी सेन करते बला माईते क्या कोन ने आमचे पाटी लागला है अन हंड्रेट परसंट तेचे मदी चेंबूर पुलिस इस्टेशन ला तेंचा सपोट आहे सर प्रोपर्टी आपले जागावर आहे पन इकड़े एक आनुशासन आहे है कि यह बगुशक्तो के काय चालना इकड़े एक काय है कुझ टला पुरपर्टी विवाद है प्रोपर्टी आमचे सोता चिppन नहीं है माजा दीर दूसरे ची प्रोपर्टी विकुच मसला है तेला विछारना राकोनी नहीं है आनि आमाइआ थोड़ा काय आज मी माजी हमपल रिक्वेस्ट है हमचा अपसतला जे आमी सोता बगुन गेव पन आजू बाजू चे जे लोग का अता हमाला तरास देया साथी सुरू जाले प्लीज सर तेन लोग का अला कंट्रोल करा उद्या चेला एकड़े काई जाला तर चेंबूर पुलिस एस्टेशन ला हेचे मदी रिस्पंसिबल ठरवा हे माजी हमबल रिक्वेस्ट है इससे पकसे जास्त मी काई बोलत नहीं है तुम्ही लोग का सोता समझदा रहे माजी जे क मने मुझे पर हाथ उठाया उस पर 304 लगा जिस दिन मैंने एफायर किया उसी दिन रात में जो लेडी जाकर मेरे दोनों बच्चों के उपर एफायर करती है उस लेडी का नोटिस पुलिस अपने पास रखकर 15 दिन आज 17 तारिक है तीन तारिक की रात को यह कंप्रेंड हु के उपर एफायर हुआ महली मैडम कसका एफायर जाला मुलगा हस्पिटल मदी है नहीं मैडम ते तर इन्वेस्टिगेशन सा पार्ट है ते अपन नंतर बगू अपन एक लेडी साली मनूनामी एफायर घितला एफायर लेने के बाद भी 15 दिन के बाद आज मुझे यह कॉप तोड़ा चार जन्वरी 2019 को तब से मैं कंप्लेंट रेगुलर कर रही हूँ कि कोट में हमारा फैसला है कोट में हमारा मैटर चल रहा है उसके बावजूद भी इसने यह रूम का ताला तोड़ा है उन्लोगों को मेरे अप्लिकेशन देने के बाद उपर से लेटर आने के बा फिर मैंने जाके पूछा कि सर क्या हूआ तो आला हुजता का है काई डाक्वोंच सुमिट के ले तैनी नहीं तैनी वक्त जबाब दीला है जबाब दिला है तब र्टी अ मदी गे ले र्टी अ टकला कि सर मला ते jaबपची कॉपी देया जबाब मदी तैनी काई सांग इतल कि तुमाला तेचे काई डाकॉमेंट देवशकत नहीं है फिर मैं उसके बाद सेकेंड अपील में गई जो डीसीपी के साथ हुआ फिर डीसीपी के बाद वापस मैं मंतरा ले तेरा माले पर अपील में गई कि सर मैं एक स्टेटमेंट मांग रही हूँ जबके उसके पस कोई ड हर दिन एक दुकान का ताला तोड़के गुसता है कोट में रहने के बावजूत भी तो सर मुझे एक उसका उसने क्या लेखी दिया क्या डाकॉमेंट दिया नहीं मैडम आमी देवशकत नहीं जब मैं मंतरा ले तेरा माले पर गई किसी हर किसी को यह मैसेज देना चाहती हू कभी भी किसी को RTA में जाना है तो फर्स अपील, सेकेंड अपील, फर्स अपील ACP तक होता है, सेकेंड अपील DCP तक होता है, सिर्फ पुलिस स्टेशन की हद तक रहता है, आप लोग कभी भी थर्ड अपील तक जाए, मंतरा ले तेरा माले तक जाए, आपको इंसाफ मिलता ह वहाँ जाने के बाद जब आदेश हुआ कि लेडी जो मांग रही है अगर तुम्हारे पास पेपर है तो दिये क्यों नहीं जाते अब उसको ये पेपर दो तो मैंने 4 जनवरी 2019 से मैं लड़ रही हूँ और अब जाके 15 तारिक को अपील के उपर उसने जो भी जूटे सचे डा से ले लिया कमर्शल परमाशस में दादा गिरी करने के लिए आखे रह रहा है ये सब जो एग्रिमेंट उसने बताया है एक पैसे का नहीं सारा जूटा जूटा ये अब जाके पेपर मेरे को मिले है तो मतलब पुलिस की तरफ से मुझे ये हरेस्मेंट है अगर ये एक डॉ हूँगी नहीं जब तक मैं हरूँगी नहीं और मेरी अपनी एक आदत है कि जब मैंने गलत नहीं किया और कोई प्राब्लम मेरे तक आ गई तो मैं हमेशा ये सोस्ती हूँ इसके पीछे कोई अच्छा ही है और इसमें मेरा कोई भला होने वाला है क्योंकि ना मैंने गल्ती क मुझ्टाक अमान satu Vancouver मैं गुस्टिय मुझे और मेरी देवराणी को मारा मेरी देवराणी के कपड़े फाड़े और इस पर केस При health Rush & और केस नमबर 86, दो केस नमबर हुए, हमने मार खाया, पर हमारे से पहला इमरान अमान शेक का कंप्लेंड हमारे उपपर हुआ, हमारी दुकान हम मार खा रहे हैं, हमारे कपड़े फट रहे हैं, पर कंप्लेंड किसका पहले हो रहा है, केस नमबर 85 नमबर इमरान का जो हम पर क उसके बाद मैं आप बार बार आर्टिय डाल रहे हूं बार बार अपिल में जा रहे हूं में जा रहे हूं बार बार आर्टिय डाल बार बार आर्टिय डाल रहे हूं माज़ी इंविटेशन आए अजोन 24 तारिकी लाए केस कुरला 11 नमबर मदी आए आनि पौने तिन लाए केस अस्ता का अमी तिकड़े अस्तार कोनी मीडिया अमाला हेल्प कराला याचा अस्ता तिकड़े यह उशक्तो जो भी मीडिया वाले हमारी मदद करना चाहते कुरला इस तारिक को फिर यह केस है जिसमें हमारे स्टेट्मेंट हो रहे हम मार खाने के बाद वो लोग हमारे सर पे बैट रहे हैं आप कोई भी मीडिया आके इसको कवर करना चाहती है तो कर सकती है मैं आप लोगों की शुक्रू गुजार रहोंगे मुंबई रफ्तार न्यूज की खबरे बसंद आने पर हमारे यूटूब चैनल को सब्क्राइब करें और लाइब करें